A B P S news, sach का साथी।
दो अक्टूबर गांधी जयंती के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत की और वहीं देश को गंदगी मुक्त बनाने की मिशन की जो अभियान की शुरुआत की थी, आज राष्ट्रीय श्रम जीवन दल के द्वारा राष्ट्रीय पिता महात्मा गांधी के जन्म दिवस पर उन्होंने भाजपा पर जमकर निशाना साधा।
आज राष्ट्रवादी श्रमजीवी दल द्वारा राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म दिवस हम लोग यहाँ मना रहे हैं। और जैसा कि हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने देश को स्वच्छ भारत बनाने का संकल्प किया था, दिल्ली में एक वाल्मीकि बस्ती है पचकुइया, वहाँ से उन्होंने इसकी शुरुआत की थी। सबसे ज़्यादा अगर किसी का नुकसान हुआ है तो वाल्मीकि स्वच्छकार समाज का हुआ। देश की आज़ादी के बाद से महात्मा गांधी जी की जी के जन्म दिवस पर वाल्मीकि स्वच्छकार समाज को छुट्टी मिला करती थी। प्रधानमंत्री जी ने एक तीर से दो निशाने किए। वाल्मीकि स्वच्छकार समाज को बेरोजगार करने का काम किया और दूसरी उनकी छुट्टी जो मिलती थी गांधी जयंती पे, उसको भी उन्होंने रोक दिया। पूरे भारत में लोग आज छुट्टी मना रहे हैं, आज गांधी जयंती का मना रहे हैं, लेकिन ये वाल्मीकि स्वच्छकार समाज जो श्रमजीवी है वो गंदे पैसे का कार्य कर रहा। और महात्मा गांधी ने कहा था कि गंदगी से इस समाज को छुटकारा दिलाना है। हमारे देश के प्रधानमंत्री ने इस समाज को गंदगी में लाके खड़ा कर दिया और जो साफ सुथरे लोग हैं वो केवल झाड़ू पकड़ लेते हैं और स्वच्छ भारत अभियान चला रहे हैं। झाड़ू पकड़ लेने से किसी देश किसको स्वच्छ भारत के नाम पर स्वच्छ नहीं बनाया जा सकता। ईमानदारी से काम करना होगा। देश के तमाम जगह गंदगी है, लोग कूड़ा इकट्ठा कर लेते हैं और फोटो खिंचवा लेते हैं। वास्तविकता में उस कूड़े को साफ करना होगा, तब देश स्वच्छ भारत होगा और ये स्मार्ट सिटी का सपना जो है देश के प्रधानमंत्री का पूरा होगा।
आज के गांधी जयंती के इस अवसर पर देश के प्रधानमंत्री, देश के मुख्यमंत्री से मेरा अनुरोध है कि जो ये ठेकेदारी व्यवस्था, आउटसोर्सिंग व्यवस्था लागू की जा रही है, इससे गरीबों को बेरोजगार बनाने का काम किया जा रहा, भुखमरी का शिकार बनाया जा रहा है, कर्जदारी का शिकार बनाया जा रहा है, नौजवानों को रोजगार नहीं मिल रहा, तो इससे जो है क्राइम बढ़ेगा और इस क्राइम को रोकने के लिए नियमित भर्तियां सभी संवर्गों की करनी ही होगी, तभी देश का नौजवान जो है रोजगार प्राप्त करेगा, नौकरी प्राप्त करेगा, खुशहाल होगा और देश के श्रमजीवी मेहनतकश लोगों को खुशहाली मिलेगी।
अध्यक्ष जी, आजकल एक गो, एक चर्चित गोलीकांड जो छाया हुआ है, तो क्या लगता है आपको जो कानून व्यवस्था है भाजपा की वो कितनी सुदृढ़ है?
अब क्या कहूँ इस विषय में, पूरे उत्तर प्रदेश ही नहीं पूरे भारत में जब से ये सरकार आई है भारतीय जनता पार्टी की, तब से देश में कानून व्यवस्था बिल्कुल चरमरा गई है। देश में, प्रदेश में जंगल राज स्थापित हो गया है, लोगों को चलना सड़कों पे मुश्किल हो गया है। और आ, हमारे योगी जी और प्रधानमंत्री जी संकल्प करते हैं, कस्में खाते हैं कि हमारे देश में सुरक्षा व्यवस्था बहुत अच्छी है। प्रधानमंत्री की सुरक्षा व्यवस्था में तमाम तरह की श्रेणी की की पुलिस लगी हुई है और यो मुख्यमंत्री के उसमें तमाम तरह की सुरक्षा की पुलिस लगी हुई है, मंत्रियों की सुरक्षा में पुलिस लगी है, सांसदों की सुरक्षा में पुलिस लगी हुई है, विधायकों की सुरक्षा में, मंत्रियों की सुरक्षा में पुलिस लगी है। जनता की सुरक्षा कब होगी? कोई भी व्यक्ति आज सुरक्षित नहीं है, कानून व्यवस्था बिल्कुल टूट चुकी है।